नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Crazy Crypto MINTOO में। बात करेंगे आज दो टोकन ऐसे हैं जो Binance पर आ रहे हैं, यानी कि लॉन्च पूल पर आ रहे हैं, और ये दो टोकन रहेंगे आपके SEI और साइबर कनेक्ट। ये दोनों के दोनों Binance के लॉन्च पूल पर आ रहे हैं 15 तारीख को, यानी कि 15 अगस्त को। चलो इसके बारे में और बाकी मार्केट में क्या चल रहा है, एफटीएक्स रिटर्न क्या उससे कुछ मार्केट में इंपैक्ट आने वाला है, और जो Binance की 34 टोकन जो जापान में लॉन्च हो रहे हैं उनकी लिस्ट बाकायदा सामने है अब, और वो भी आपको बताते हैं कौन-कौन से टोकन्स हैं। चलो वन बाय वन सबको कवर करते हैं, और भी एक आध चीज़ है उसको लास्ट में कवर करेंगे। पहले लेते हैं हम जो Binance के लॉन्च पूल पर दो टोकन देखिए आ रहे हैं, एक है आपका साइबर कनेक्ट और दूसरा है SEI। तो देखिए इनका दो तारीख से आपका एक तरह से स्टेकिंग स्टार्ट हो रहा है, और ये आपका रहेगा BNB में रहेगा, आपका TUSD में रहेगा और आपका FDUSD में रहेगा। यानी ये आप Binance पर स्टेकिंग करेंगे तो आपको जो है फिर 15 तारीख को ट्रेडिंग स्टार्ट हो जाएगी। तो ये 36 और 37, यानी कि एक तरह से लॉन्च पूल पे 37 प्रोजेक्ट अब तक जो है Binance के आ चुके हैं। तो यहाँ देख लीजिए भाई स्टेकिंग का मामला है, और स्टेकिंग में देखिए आज तक मुझे तो नहीं लगता नहीं कि ज़्यादा कोई इंपैक्ट आया है, क्योंकि यहाँ मुझे लगता है कि आप स्टेकिंग करते हैं उससे तो BNB का प्राइस और कहीं नहीं कुछ गड़बड़ हो जाता है। तो यहाँ क्या है कि जो बड़ी-बड़ी मछलियाँ हैं वही ज़्यादा हाथ मार जाती हैं बजाय छोटा इन्वेस्टर। छोटा इन्वेस्टर को देखिए यहाँ कोई ज़्यादा प्रॉफिट नहीं हो पाता, लेकिन फिर भी अब जिसके पास ऑलरेडी BNB पड़ा हुआ है या TUSD पड़ा हुआ है या FDUSD पड़ा हुआ है तो वो देखिए स्टेकिंग कर सकते हैं, नो प्रॉब्लम, कोई दिक्कत नहीं है उसमें। और जो आप देखिए इसमें क्या होगा, यहाँ BNB का प्राइस अब बढ़ेगा। BNB का प्राइस इसलिए बढ़ेगा क्योंकि अब जो है इसमें BNB कहीं ना कहीं से इसमें और ज़्यादा डिपॉजिट किया जाएगा। जो बड़े-बड़े लोग हैं वो कहीं ना कहीं से इधर उधर से लाल होकर जो भी उनके पास पड़ा हुआ है वो सब Binance पर जमा कराएंगे और वो एक तरह से स्टेकिंग लगाएंगे। तो यहाँ पर क्या है कि अब BNB का प्राइस आपको बढ़ता हुआ नजर आ सकता है। तो यहाँ देखिए BNB में आप चाहो तो एक ट्रेड आपकी बनती है, लेकिन मुश्किल वही है कि आजकल जो crypto का हाल चल रहा है, यानी कि जो मार्केट का हाल चल रहा है, BTC आपका डाउनफॉल में कहीं ना कहीं थोड़ा सा चल रहा है। BTC आपका देख लीजिए 28,800 पर आ गया है, जो, जो आपका 29,000 भी था, 29,100 भी था, अभी रिसेंटली की बात कर रहा हूं, और सुबह जो है 28,900 था, अब वहां से गिर के ये 28,800 पर भी आ गया। तो कहते हैं BTC आपका डाउनफॉल में आ रहा है। तो यहाँ थोड़ा सा ये इंपैक्ट देखिए पूरी मार्केट पे भी इस चीज़ का नजर आ सकता है। लेकिन जो आपके 34 टोकन हैं जो Binance से एक तरह से री एंटर कर रहा है जापान में, तो वो 34 टोकन्स हैं, उनमें आपको हल्का फुल्का देखिए बहुत ज़्यादा की उम्मीद मत करना आप। हाँ 2-4% उनमें हो सकता है इजाफा आपको देखने को मिल जाए। अभी देखिए लिस्ट तो बहुत बड़ी है, अब मैं आपको एक एक करके नाम क्या बताऊं, लेकिन इसमें काफ़ी जो अपने इंपॉर्टेंट और जो फंडामेंटली मजबूत टोकन है वो सारे के सारे लगभग इस लिस्ट में अवेलेबल हैं। तो ये लिस्ट देखिए मैं वीडियो में भी दे रहा हूँ, और आप चाहो तो और इन सबका लिंक जो है आपका वीडियो के डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है। फेसबुक पर भी आप देख सकते हो, Instagram पर भी देख सकते हो, हर जगह अकाउंट है, हर जगह मैं ये चीज़ प्रोवाइड करवा दूंगा। तो सबके लिंक जो है इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल हो जाएंगे। आप चाहो तो हर जगह Instagram, Facebook, Twitter, Telegram सब जगह ज्वाइन कर सकते हो, नो प्रॉब्लम। तो आप वहां पर लिस्ट देख लीजिए वो 34 टोकन्स कौन कौन से हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं अपने हिसाब से। देखिए यहाँ मुझे लगता है कि बीएनबी में ज़्यादा फायदा हो जाता है बजाय स्टेकिंग पे लगाने के। बाकी आप देख लीजिए, देखिए आप खुद समझदार हैं, आप पैसा लगा रहे हैं तो आप अपने हिसाब से इसमें देख सकते हैं। अब आते हैं बेबी डॉज पर। देखिए साहब, बेबी डॉज ने 1.9 क्वाड्रिलियन टोकन जो है बर्न कर दिए हैं। तो अब बर्निंग तो हो गई, लेकिन फर्क कुछ नहीं आया, यानी कि प्राइस आपका ये का कोई बहुत ज़्यादा आया हो, फर्क नहीं आया, प्राइस आपका एज यूजुअल जैसा था वैसा ही है। तो यहाँ बात तो पहले से चल रही थी कि ये शायद 1.9 ट्रिलियन क्वाड्रिलियन सॉरी ये बर्न करने वाले हैं, तो वो हो भी गया, लेकिन प्राइस आपका वहीं का वहीं है। लेकिन यहाँ जो एक जो मसला फंसा हुआ है वो है 14 क्वाड्रिलियन का, जो मल्टी चेन पर जो फंसा हुआ है, जो हैक का मामला है या ये का जो वो लॉक हो गया है या जो भी है, लेकिन उसको क्या है बात को घुमा फिरा के सब अभी गोलमोल कर रखा है। अब उसका क्या किया, अगर ये उसको कहें कि भाई हम वो 14 क्वाड्रिलियन टोकन बेबी डॉज के हम बर्न कर रहे हैं, अब यही मान लीजिए बर्न कर रहे हैं या उनको हम सप्लाई से हटा रहे हैं, तो मे भी थोड़ा बहुत कुछ आपको इंपैक्ट देखने को मिल सकता है, क्योंकि 14 क्वाड्रिलियन माल एक साथ बहुत हो जाता है, तो आपको इंपैक्ट शायद कुछ नजर आए। लेकिन उसका अभी तक बेबी डॉज ने कोई भी ऐसा सीधा सीधा अनाउंसमेंट नहीं किया है, लेकिन वो हैक भी हो गया है, आप ये भी मान के चलिए। और उसके बाद आप ये देख सकते हैं इनका जो स्वैप था वो भी कहीं ना कहीं डाउन हो गया था। तो बेबी डॉज में भी देखिए ये प्रॉब्लम्स चल रही हैं। तो लेकिन अब जो भी है 1.9 क्वाड्रिलियन का तो देखिए बहुत ज़्यादा इंपैक्ट आपको शायद ना देखने को मिला है और ना अभी देखने को मिलेगा। अगर इसमें कुछ और अपडेट होता है, कुछ और बड़ा कुछ करते हैं तो ठीक है। फिलहाल बेबी डॉज टीम ऐसा कुछ बड़ा कर नहीं रही है, केवल टाइम पास कर रही है, बस यही कह सकते हैं। बाकी ऐसा हो इसमें और कुछ हो नहीं रहा है। अब आते हैं एफटीएक्स रिटर्न। सब पूरी तरीके से सब तो तैयारी हो रही है, और ये एफटीएक्स जो है वैसे इसमें विश्वास करेगा कौन भाई? आप नहीं करेंगे, मैं भी नहीं करूंगा, क्योंकि जो इतना बड़ा वो कहता है घोल मेल कर गया, सारा साफ कर गया, और उसमें इतनी आसानी से इतनी जल्दी विश्वास कैसे किया जाए? हाँ अमेरिकन है भाई, हो सकता है कर लें भाई, अब आखिर वहीं का ये एक्सचेंज भी था तो। लेकिन ये एक एफटीएक्स रिटर्न यानी कि एफटीएक्स आ रहा है, तो अगर ये देखा जाए तो crypto में इसके लिए क्या जगह है या नहीं है, कमेंट सेक्शन में आप जरूर बताइएगा, क्योंकि मेरे हिसाब से एफटीएक्स जैसे एक्सचेंजों की जगह crypto में नहीं होनी चाहिए, क्योंकि भाई इतना बड़ा कांड करने के बाद इन पर जो है यकीन कौन करेगा। तो आप कमेंट सेक्शन में बताइए, क्या आप ऐसा चाहेंगे कि एफटीएक्स वापस आए? कुछ हो सकता है इसमें। आगे है साहब, एक दुबई से बहुत ही मजबूत और crypto के लिए बहुत बढ़िया खबर निकली, और वो ये है कि देखिए जो वहाँ का नोमुरा बैंक है वो लगभग ये मान लीजिए 500 बिलियन डॉलर का असेट्स को मैनेज करता है। उसको एक तरह से लाइसेंस मिला है BTC सर्विस के लिए, यानी फुल फ्लैश वो अपनी BTC सर्विस वहां दे सकता है। तो देखिए कहीं से तो बहुत अच्छी चीजें निकल रही हैं, और अमेरिका एक ऐसा है, अमेरिका भी क्या, अमेरिका में एक संस्था SEI, वही एक ऐसी है जो कहीं ना कहीं पूरे crypto को पैनिक में रखती है।
रोज एक नया ड्रामा लेके सामने आ जाते हैं। तो उसी की वजह से कहीं ना कहीं आप देख रहे हैं ये सब ड्रामे आजकल चल रहे हैं। कुछ भाइयों ने पूछा कि वर्ल्ड कॉइन के लिए डब्ल्यू एल डी, देखिए इंडिया में भी अब आई बॉल स्कैन शुरू हो गया है और आप देख रहे हैं कई सारे सेंटरों पर मैंने देखा है बहुत लंबी लंबी लाइनें लगी हुई हैं। अब सब कह रहे हैं सर करा लें तो क्या नुकसान है। देखिए साहब, मैं तो ये नहीं कहूँगा कि आप मत कराओ, ना ये कहूँगा कि आप करा लो। भाई देखिए आइए मर्जी आपकी है। मैंने आपको इसके बारे में डिटेल में काफ़ी कुछ बोला था, काफ़ी कुछ समझाया भी था कि देखिए एक ईमेल आईडी ले लेते कोई दिक्कत नहीं थी, मोबाइल नंबर ले लेते कोई दिक्कत नहीं थी, कोई और आईडी ले लेते, मान लीजिए हमारी पैन पैन कार्ड जैसी कोई चीज़ ले लेते तो भी चलो एक बार को चलता। हम कहते हैं अगर ये पैन कार्ड तो देखिए अगर आप ये ऐसे काम करेंगे तो देना ही पड़ेगा, आधार कार्ड भी देना पड़ेगा। अगर आप कहीं और कोई चीज़ ऐसी इस तरीके से डॉक्यूमेंट कुछ लेते तो समझ में आता है, लेकिन उसका क्या है कि आप एक नंबर ही तो ले सकते थे। लेकिन यहाँ क्या है, आप आई बॉल ले रहे हो। इस आई बॉल से देखिए बहुत कुछ जुड़ा हुआ है, और वो जुड़ा क्यों है, क्योंकि आधार कार्ड से पीछे बहुत सी चीज़ें लिंक हो चुकी हैं। अब क्या है कि मेन आधार कार्ड है, आधार कार्ड का एक नंबर अलग चीज़ है, नंबर तो आप दे सकते हो, नंबर में प्रॉब्लम ज़्यादा नहीं आ रही है, लेकिन क्या है कि आई बॉल कहीं ना कहीं आपके आधार कार्ड से कनेक्ट है और आधार कार्ड की डिटेल्स के पीछे और भी बहुत सारी डिटेल्स आपकी जो है उसके साथ इंक्लूड हैं। तो देखिए वर्ल्ड कॉइन अब अपनी जगह पर वो तो ठीक है, अब भाई बिजनेस करने आया वो करेगा, अपने हिसाब से करेगा, लेकिन यहाँ सेफ्टी एंड सिक्योरिटी तो आपको भी सोचनी पड़ेगी ना। तो यहाँ देखिए मैं तो ये स्कैन कराने नहीं जा रहा हूं, क्योंकि मैंने कहा कि अगर ये कोई और आइडेंटिटी लेते तो मैं भी ठीक था, कहीं तक कोई दिक्कत नहीं होती, लेकिन क्यों और भी हर जगह आइडेंटिटी ले ही रहे हैं। लेकिन ये जो आई बॉल वाला जो सिस्टम है इसका, ये कहीं ना कहीं मुझे ठीक नहीं लग रहा है। ये मेरा ओपिनियन है, आप अपना ओपिनियन जरूर बताइएगा क्या आपको ठीक लगता है। लेकिन हाँ, मैंने इंडिया में भी बहुत लंबी लंबी लाइनें देखी जरूर हैं, आई बॉल को स्कैन लोग करा रहे हैं कुछ फ्री के टोकन्स के लिए। देखिए मैंने कहा ना कि अगर फ्री में मिलता है लेकिन आपकी सिक्योरिटी नहीं जा रही है तो तो कोई प्रॉब्लम नहीं। अगर आपकी सिक्योरिटी ही जा रही है, आपकी पर्सनल चीज़ें जा रही हैं, तो देखिए ऐसा फ्री का भी क्या लेना। तो यहाँ थोड़ा सा सोचना आपको है। देखिए इसमें और कोई कुछ नहीं कर सकता। आपको अगर लगता है कि भाई मेरी जो पर्सनल चीज़ें जाती हैं तो मुझे क्या फ़र्क पड़ता है, तो आप बिल्कुल अपनी कहते हैं स्कैन कराइए। आपको लगता है कि मेरी पर्सनल चीज़ें भाई किसी और के पास नहीं जानी चाहिए, तो मैं तो ये कहूँगा कि फिर आप वर्ल्ड कॉइन से दूर रहिए। बस मेरा तो यही ओपिनियन है, बहुत सीधा सीधा। आप कमेंट सेक्शन में क्या चाहते हैं भाई, कुछ लोगों ने पूछा था इसलिए मुझे ये कहना पड़ा। आप क्या चाहते हैं कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। तो चलिए फिर मिलते हैं किसी नए अपडेट के साथ। नमस्कार।